हेलो एवरीवन, स्वागत है आपके अपने YouTube channel mindwave classes में। इस वीडियो में ssc gd exam के लिए simplification के 100 से ज़्यादा क्वेश्चंस देखेंगे और इससे बेस्ट मेथड आपको पूरे यूट्यूब पर नहीं मिलेगा। सबसे पहले आप वीडियो को देखिएगा, इसके उपरांत ही लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है स्क्रीन में, यदि उन्नीस गुणे उन्नीस बराबर तीन सौ इकसठ है तो एक सौ नब्बे गुणे जीरो दशमलव जीरो जीरो एक नौ का मान ज्ञात कीजिए। यहाँ पर देखिए उन्नीस गुणे उन्नीस तीन सौ इकसठ दे दिया है, तो यहाँ भी 19 और 19 का गुणा करने पर 361 आएगा, लेकिन आपको देखना कि दशमलव स्थान में कितने अंक होंगे उत्तर में। तो यहाँ देखिए दशमलव स्थान में तो चार अंक है यहाँ पर, लेकिन ये एक जीरो लगा है इसलिए एक कम कर देंगे, तो जो गुणनफल में दशमलव स्थान में तीन अंक होंगे, गुणा करने पर दशमलव स्थान में तीन अंक होंगे। तो ऑप्शन में देखिए कि किस ऑप्शन में दशमलव स्थान में तीन अंक है, तो ये ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट होगा। इस तरह फाइंड करना है और इस तरह के मेथड आपको 95% क्वेश्चन में देखने को मिलेगा, पंचानवे परसेंट। केवल 5% क्वेश्चन आपको बेसिक से करवाया जाएगा और के बेसिक से ही करेंगे 5% क्वेश्चन, जिसमें आपको ये मेथड नहीं लगेगा। देखिएगा क्वेश्चन नंबर सेकंड है, क्वेश्चन नंबर सेकंड है 0.5 डिवाइड बाय 0.71 का भागफल दशमलव के बाद तीन स्थानों तक ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पर देखेंगे सबसे पहले तो 0.5 लिख लेते हैं सवाल को, डिवाइड बाय 0.71। अब यहाँ पर देखिए दशमलव जब रिमूव करेंगे अंश से तो एक अंक है तो इसलिए 10 का भाग होगा। यहाँ से दशमलव हटाएंगे तो यहाँ दो अंक थे इसलिए यहाँ पर 100 का गुणा कर देंगे अंश में। अब यहाँ से जीरो जीरो कैंसिल आउट हो गया तो वैल्यू हो जाएगी दस गुणे पाँच, पाँच करेंगे दस पना पचास और भागे हो जाएगा इकहत्तर एक कम इकहत्तर। अब यहाँ पर पचास में इकहत्तर से भाग कर देंगे, पचास भागे इकहत्तर, तो अब देखिए इकहत्तर का भाग नहीं जाएगा पचास में, इसलिए जीरो आएगा यहाँ पर और यहाँ भी जीरो लगाएंगे। अब पाँच सौ हो गया। अब ये जाएगा इकहत्तर सत्ते, सात बार जाएगा तो सात बार जब पहाड़ा पढ़ेंगे इसका तो सात सता सात एक कम सात, सात सता उनचास, चार सौ संतानवे। अब माइनस करेंगे तो यहाँ वैल्यू आएगी तीन। अब यहाँ भाग नहीं जाएगा इसलिए शून्य लगाएंगे, यहाँ भी शून्य लगाएंगे। तो देखिएगा अब यहाँ एक जीरो और लगा देंगे। अब टेबल पढ़ेंगे चार बार इकहत्तर का, तो यहाँ चार आ जाएगा सात सौ चार। यहाँ पर देखिए चार एक कम चार, चार सते अट्ठाईस, दो सौ चौरासी। तो हमारा आंसर आ गया, क्योंकि दशमलव के बाद तीन अंक चाहिए, seven zero four, zero point seven zero four, इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, जीरो पॉइंट सेवन जीरो फोर आएगा। आप डिवाइड करके कन्वर्ट कर लेंगे। तो इस तरह पाँच परसेंट क्वेश्चन आपको बेसिक से ही करना होगा, बाकी पंचानवे परसेंट क्वेश्चन में आपको कोई आइडिया नहीं लगाना, एकदम इजी मेथड से सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर थर्ड है, निम्नलिखित को हल कीजिए। अब यहाँ पर देखिएगा पाँच गुणे जीरो दशमलव पाँच गुणे जीरो दशमलव जीरो पाँच गुणे जीरो दशमलव जीरो जीरो पाँच गुणे पाँच सौ। देखिए फिर से उसी तरह का आ गया दशमलव वाला गुणा। तो सबसे पहले तो ये पता है कि पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच करेंगे तो इकतीस सौ पच्चीस आएगा, सभी ऑप्शन में दिया हुआ है। यहाँ पर देखिए पाँच पचम पच्चीस, पंचे एक सौ पच्चीस, पंचे छः सौ पच्चीस, पंचे इकतीस, इकतीस सौ पच्चीस। लेकिन आपको दशमलव के स्थान में कितने अंक होंगे ये पता करना है। अभी यहाँ पर देखिए दशमलव स्थान में तीन दो पाँच एक छः, छः अंक है, लेकिन ये जो डबल जीरो लगा है पाँच सौ में, तो छः में जब दो घटा देंगे तो दशमलव स्थान में चार अंक बचेंगे, ये डबल जीरो की वजह से। तो देखिए किस ऑप्शन में दशमलव स्थान में चार अंक हैं, तो इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। इतना केवल आपको मेथड लगाना होगा। पहले दशमलव स्थान में देखिए छः अंक थे, तीन दो पाँच एक छः, लेकिन यहाँ दो डबल जीरो लगे हैं पाँच सौ में, इसलिए दो माइनस कर देंगे तो दशमलव स्थान में चार अंक। यदि एक जीरो होता तो एक माइनस करते, अभी यहाँ डबल जीरो है तो दो माइनस करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्नलिखित को हल कीजिए। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जोड़ना है सभी संख्याओं को, तो इसको सीधा सीधा बेसिक से ही जोड़ लेते हैं। एक सौ छिहत्तर जैसा लिखा हुआ है, पॉइंट के बाद यहाँ जीरो लगा लेंगे। फिर अगला सत्रह दशमलव छः है तो लिख देंगे सत्रह दशमलव छः। फिर नेक्स्ट देखिएगा एक दशमलव सात छः, तो यहाँ लिखेंगे एक दशमलव सात छः। अगली संख्या लिखेंगे zero point one zero seven six, zero point one seven six. Next संख्या zero point zero one seven six, तो यहाँ लिखेंगे zero point zero one seven six. अब सभी को प्लस कर लेंगे तो यहाँ देखिए छः ही आएगा, सात छः तेरह की तीन हासिल एक, सात छः तेरह एक चौदह एक पंद्रह हो जाएगा यहाँ पर, यहाँ सात छः तेरह एक चौदह एक पंद्रह हो जाएगा। फिर यहाँ पर पॉइंट लगाएंगे, दशमलव लगेगा। फिर यहाँ सात छः तेरह एक चौदह एक पंद्रह होगा, हासिल एक होगी, सात एक आठ एक नौ आ जाएगा यहाँ, यहाँ एक आएगा, एक सौ पंचानवे पॉइंट पाँच पाँच तीन छः। तो इसका आंसर हो जाएगा फर्स्ट नंबर एक सौ पंचानवे पॉइंट पाँच पाँच तीन छः। इस तरह कुछ सवालों को आपको बेसिक से ही लगाना होगा, इसको याद रखिएगा। फाइव परसेंट क्वेश्चन आपको बेसिक से सॉल्व करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर फाइव है, दिए गए व्यंजक को सरल कीजिए। यहाँ पर देखिए जो व्यंजक दिया हुआ है तो ऊपर देखिए दशमलव स्थान में कितने अंक है, तो तीन तीन दो पाँच पाँच एक छः अंक है, और नीचे भी देखिए तीन दो पाँच एक छः अंक है, अर्थात दशमलव रिमूव कर देंगे, ये दशमलव हट जाएगा नीचे से और ऊपर से दशमलव यहाँ पर रिमूव कर देंगे। तो अब देखिए यहाँ पर तीन इंटू तीन करेंगे तो तीन तरह का नौ से एक नौ कैंसिल आउट हो जाएगा। फिर यहाँ से भी तीन एक कम तीन और यहाँ से तीन तरह का नौ, तो अब गुणा करेंगे तो नौ नौ इक्यासी, इक्यासी त्याई होता है दो सौ तिरालीस, इसका आंसर आ जाएगा दो सौ तिरालीस गुणा करने पर। जो वैल्यू बची उसका गुणा कर देंगे। देखिए ऑप्शन दिया होगा यहाँ पर, इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी, ये सी नंबर ऑप्शन करेक्ट है, दो सौ तिरालीस आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, निम्नलिखित को हल कीजिए। अब यहाँ पर भी देखिए सेम, देखिए दशमलव स्थान वाले अंक फाइंड कर लें तो उसी से आ जाएगा। यहाँ देखिए पॉइंट में फर्स्ट में दशमलव स्थान में जीरो तीन लिखा है, सेकंड में देखिए दशमलव स्थान में लिखा है जीरो जीरो तीन लिखा है, दशमलव वाला अंक देख लेंगे बस। यहाँ पर दशमलव स्थान में तीन तीन लिखा है तो लिख देंगे तीन तीन। अगले में दशमलव स्थान में तीन तीन एक लिखा है तो यहाँ लिखेंगे तीन तीन एक। अब बस इन्हीं को जोड़ लेंगे दशमलव वाला, तीन एक चार, यहाँ पर हो जाएगा तीन तीन छः तीन नौ, यहाँ पर आ जाएगा तीन तीन छः। तो देखिए दशमलव स्थान में छः नौ चार आएगा और ये जिस ऑप्शन में होगा वही आंसर हो जाएगा। तो ये पचास दशमलव छः नौ चार, दशमलव स्थान केवल देख लेना है, इसी से आंसर आ जाएगा, पूरा जोड़ने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर सेवन है, निम्नलिखित को हल कीजिए। यहाँ देखिए सब simplification क्वेश्चन है, तो यहाँ भी दशमलव स्थान को फाइंड कर लेंगे दशमलव स्थान में। और देखिए यहाँ पर दशमलव स्थान में पाँच है फर्स्ट वाले में तो पाँच लिख लेंगे, सेकंड में दशमलव स्थान में पच्चीस है तो यहाँ लिख देंगे पच्चीस, और थर्ड में देखिएगा दशमलव स्थान में जीरो दो पाँच है तो यहाँ लिखेंगे जीरो दो पाँच। फोर्थ नंबर में देखेंगे दशमलव स्थान में दो जीरो दो पाँच है तो यहाँ दशमलव स्थान में दो जीरो दो पाँच, और लास्ट वाला लिख लेंगे यहाँ पर छः दो जीरो दो पाँच, तो दशमलव स्थान में छः दो जीरो दो पाँच। अब जोड़ लेते हैं तो दशमलव स्थान में देखिए कितना प्राप्त होता है, तो यहाँ पाँच रहेगा, पाँच दो सात, यहाँ भी पाँच दो सात, यहाँ पाँच दो सात दो नौ, यहाँ नौ आ जाएगा, पाँच दो सात दो नौ छः पंद्रह की पाँच, यहाँ पर दशमलव स्थान में आपको उनसठ सात सौ पचहत्तर मिलेगा। तो देखिए जिस ऑप्शन में उनसठ सात सौ पचहत्तर होगा तो यहाँ पर देखिए सभी ऑप्शन में है उनसठ सात सौ पचहत्तर, मतलब तीन ऑप्शन में है। तो आपको फिर दशमलव के पहले वाली संख्या भी लिखना है। तो फर्स्ट वाले में देखिए बासठ जीरो दो है तो लिख लेंगे बासठ जीरो दो। सेकंड वाले में देखिए छः सौ बीस है तो यहाँ लिख लेते हैं छः सौ बीस, इसमें फाइंड करना होगा आपको। थर्ड में देखिए बासठ है तो केवल लिख लेंगे बासठ। फोर्थ में देखिए छः है मात्र तो यहाँ लिख लेंगे छः, और फिफ्थ में देखिएगा जीरो है तो यहाँ लिख लेंगे जीरो। अब देखिए यहाँ तो पंद्रह की पाँच था, हासिल एक आई तो दो दो चार छः चार दस दस एक ग्यारह, यहाँ पर एक आएगा। नेक्स्ट देखिएगा छः दो आठ आठ एक नौ, यहाँ नौ आएगा, छः दो आठ यहाँ पर आठ आएगा, यहाँ छः आएगा। अड़सठ सौ इक्यानवे, अड़सठ इक्यानवे उनसठ सात सौ पचहत्तर, तो ये देखिए ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है अड़सठ सौ इक्यानवे उनसठ सात सौ पचहत्तर, ये पूरी वैल्यू आएगी, आपको जोड़ना होगा पूरा लिख करके। तो इस तरह भी क्वेश्चंस को सॉल्व करना है कहीं कहीं पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर एट है, दो सौ तिरालीस भागे तीन भागे तीन फिर भाग तीन फिर भाग तीन का मान कितना होगा। यहाँ पर देखिए दो सौ तिरालीस तो पहले लिख लेंगे और ये जो भाग का सिंबल है इसको गुणे में कन्वर्ट करेंगे तो इसका रेसिप्रोकल लिखना है, व्युत्क्रम एक बटे तीन हो जाएगा। यहाँ पर लिखेंगे एक बटे तीन।
नेक्स्ट देखिएगा, सॉरी यहाँ पर एक बटे तीन है। फिर नेक्स्ट देखिए पुनः भाग को गुणे में कन्वर्ट करेंगे तो ये भी वैल्यू एक बटे तीन आ जाएगी। अगले को भाग को गुणे में कन्वर्ट करे, कर देंगे तो एक बटे तीन हो जाएगा। नेक्स्ट को जब भाग को गुणे में कन्वर्ट करेंगे तो यहाँ भी एक बटे तीन होगा। तो अब देखिएगा यहाँ पर तीन त्रका नौ त्रिक सत्ताईस तिया इक्यासी और इक्यासी से जब कैंसिल आउट करेंगे तो इक्यासी तिहाई होता है दो सौ तिरालीस, मतलब इसका फाइनल आंसर आ जाएगा तीन, तीन आएगा आंसर, क्योंकि ये यहाँ पर तीन त्रका नौ त्रिक सत्ताईस तिया इक्यासी, यहाँ इक्यासी आया, इक्यासी इक्कम इक्यासी और ये तीन बार जाएगा, इक्यासी तिहाई होता है दो सौ तिरालीस। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर नाइन है, निम्नलिखित को हल कीजिए। यहाँ पर देखिएगा केवल दशमलव स्थान वाले अंक आपको लिख लेना है। तो फर्स्ट में देखिए दशमलव स्थान में छः है तो दशमलव छः हो गया। सेकंड में दशमलव स्थान में सात छः है तो यहाँ लिखेंगे सात छः। थर्ड में देखिए दशमलव स्थान में एक सात छः है तो यहाँ लिखेंगे दशमलव स्थान में एक सात छः। फोर्थ में यहाँ दशमलव स्थान में देखिए जीरो एक सात छः लिखा है तो दशमलव स्थान में लिख लेंगे जीरो एक सात छः। और यहाँ पर लास्ट में लिखा है डबल जीरो एक सात छः लिखा है तो यहाँ पर दशमलव स्थान में डबल जीरो एक सात छः लिखेंगे। अब इनको प्लस कर लेंगे आपस में, तो देखिए दशमलव स्थान का देख लेंगे छः सात छः तेरह की तीन हासिल एक, सात छः तेरह एक चौदह एक पंद्रह हासिल एक, सात छः तेरह एक चौदह एक पंद्रह हासिल एक, सात छः तेरह एक चौदह एक पंद्रह की पाँच हासिल एक। दशमलव स्थान में आपको देखना है कि पाँच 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 ट्रिपल फाइव थ्री सिक्स होगा। तो यहाँ पर देखिए दशमलव स्थान में ट्रिपल फाइव थ्री सिक्स केवल एक ऑप्शन में दिया हुआ है, बाकी कहीं पर नहीं है, तो यही इसका आंसर होगा। मतलब जोड़ने पर आएगा उन्नीस दशमलव ट्रिपल फाइव थ्री सिक्स, ये इसका आंसर होगा। तो आपको कहीं कहीं इसी तरह से फाइंड कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर टेन है। देखिए यहाँ पर ये जो गुणनफल दिया हुआ है तो आप डायरेक्ट यहाँ पर देखिएगा, पहले दशमलव स्थान में देखिए कितने अंक हैं। तो यहाँ पर तीन, तीन दो पाँच, पाँच एक छः, इस तरह का सवाल पीछे पहले आया था। तो दशमलव स्थान में छः अंक है, लेकिन यहाँ पर एक शून्य लगा है सात के बगल में, तो दाईं ओर, इसलिए एक कम कर देंगे तो उत्तर में गुणनफल में दशमलव स्थान में पाँच अंक होंगे। अब देख लीजिए किस संख्या में दशमलव स्थान में पाँच अंक है, तो देखिए ऑप्शन नंबर डी में दिख रहा है तीन दो पाँच, यही इसका उत्तर होगा, गुणनफल में यही वैल्यू आएगी, ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट है। बाकी ऑप्शन में ऐसा नहीं है, पाँच अंक होंगे दशमलव स्थान में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, इसी तरह आपको गुणा करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, निम्नलिखित व्यंजक का मान ज्ञात करें। तो यहाँ पर डायरेक्ट देखिए वैल्यू लिखेंगे, पहले तो यहाँ बीस का क्यूब लिखना है, तो दो का क्यूब होता है आठ, और जीरो को तीन बार जब लिखेंगे यहाँ पर, तो देखिए क्यूब लिखा हुआ है इसलिए तीन बार लिखेंगे, आठ हज़ार हो जाएगा बीस क्यूब, और क्यूब है इसलिए माइनस आठ हज़ार आएगा। और यहाँ पर तेरह का घन आपको याद कर लेना है, तेरह का क्यूब आपको याद होना चाहिए, इक्कीस सौ संतानवे होता है, तो प्लस में आएगा इक्कीस सौ संतानवे। और यहाँ पर देखिएगा लास्ट में सात का क्यूब है, तो सात का क्यूब होता है तीन सौ तिरालीस।
अब इन दोनों को आप पहले प्लस करेंगे तो प्लस करने के बाद जब इसमें माइनस करेंगे तो वैल्यू माइनस में ही आएगी। ये आठ हज़ार है और यहाँ पर देखिए आपके पास इक्कीस तीन चौबीस, चौबीस सौ हो जाएगा लगभग। तो जब ये आठ हज़ार में चौबीस सौ घटाएंगे, माइनस करेंगे, तो यहाँ पर सॉरी चौबीस सौ नहीं, ये पच्चीस सौ के ऊपर जाएगा, इसलिए इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर सी, माइनस का ही आएगा क्योंकि बड़ी संख्या ये माइनस में है। तो इस तरह इसको फाइंड करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, सरलीकरण कीजिए, मतलब इसमें सरल करना है। तो यहाँ पर देखिए दशमलव स्थान में पहले काउंट कर लेते हैं, दशमलव स्थान से ही आपको पता चल जाएगा। तो यहाँ देखिए दशमलव स्थान में फर्स्ट में देखिए आठ लिखा है तो आठ लिख लेते हैं, सेकंड में जीरो आठ लिखा है दशमलव स्थान में तो यहाँ लिख लेते हैं जीरो आठ। थर्ड में देखिए दशमलव स्थान में आठ आठ लिखा है तो यहाँ दशमलव स्थान में आठ आठ लिख लेंगे थर्ड वाले में। और फोर्थ में दशमलव स्थान में आठ जीरो आठ लिखा है तो यहाँ पर लिखेंगे दशमलव स्थान में आठ जीरो आठ। अब प्लस कर लेते हैं, दशमलव स्थान भी प्लस करना है तो यहाँ आठ आएगा, फिर आठ आठ सोलह की छः हासिल एक, आठ एक चौबीस, चौबीस एक पच्चीस, दशमलव स्थान में आपको प्राप्त हो गया पाँच छः आठ। अब देखिए किस संख्या में पाँच छः आठ दशमलव स्थान में, तो ऑप्शन नंबर ए में यहाँ पर दिख रहा है अठारह दशमलव पाँच छः आठ, बाकी किसी में नहीं है, इसलिए ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है। देखिए इस तरह का जब भी सवाल आता है, देखिए एक प्लस दो प्लस तीन plus dash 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 plus तीस प्लस इकतीस, फिर इसको घटते क्रम में लिखा है तीस प्लस उनतीस plus dash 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 plus तीन प्लस दो प्लस एक। जब भी इस तरह का क्वेश्चन आपको मिलेगा, एक से तीस तक लिख दिया और यहाँ से तीस से एक तक लिख दिया, बीच में है इकतीस, तो आपको केवल इसी का स्क्वायर कर देना है, यही आंसर हो जाएगा। इन सभी का प्लस करने पर इकतीस के स्क्वायर के बराबर आएगा। इकतीस का स्क्वायर होता है नौ सौ इकसठ, तो इसका आंसर हो जाएगा नौ सौ इकसठ। इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। ये इसका तरीका है, आपको बीच वाली संख्या का स्क्वायर कर देना है जब इस तरह की सीरीज प्राप्त हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में देखिए संतानवे गुणे संतानवे, तो यहाँ पर देखिएगा संतानवे गुणे संतानवे है, तो सेकंड वाले संतानवे को लिख देंगे सौ माइनस एक, सॉरी सौ माइनस तीन, सौ में तीन घटाएंगे संतानवे होगा। आप संतानवे गुणा पहले सौ से करेंगे, फिर माइनस करके तीन से गुणा करेंगे, तो संतानवे इंटू सौ करने पर संतानवे सौ आएगा, और संतानवे इंटू जब तीन करेंगे तो देखिए तीन सते इक्कीस की एक हासिल दो, तीन नंबर सत्ताईस, सत्ताईस दो उनतीस, यहाँ दो सौ इक्यानवे आएगा। बस माइनस कर देंगे तो यहीं पर वैल्यू प्राप्त हो जाएगी। दस में एक घटाएंगे यहाँ पर तो नौ आएगा, यहाँ नौ में नौ घटाएंगे जीरो आ जाएगा, यहाँ छः में दो घटाएंगे चार आएगा, यहाँ पर नौ आएगा, चौरानवे जीरो नौ आएगा इसका आंसर। तो इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, चौरानवे जीरो नौ। इस तरह फाइंड करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है। यहाँ देखिए ये जो संख्याएं लिखी हुई हैं पहले इसको ज्यों का त्यों लिख देते हैं। यहाँ पर देखिए फर्स्ट संख्या है दो दशमलव यहाँ पर जीरो नाइन जीरो नौ, फिर बटे यहाँ पर लिखा हुआ जीरो दशमलव ट्रिपल जीरो दो सौ नौ, तो यहाँ पर लिखेंगे जीरो दशमलव ट्रिपल जीरो दो शून्य नौ। अब यहाँ देखिए दशमलव रिमूव करना है, यहाँ से दशमलव हटाएंगे तो दो अंक है तो इसलिए नीचे सौ का गुणा हो जाएगा, एक के बगल में डबल जीरो का गुणा करेंगे। इधर से दशमलव हटाएंगे तो देखिए यहाँ पाँच अंक है, तीन सॉरी छः अंक है, तो ऊपर गुणा करेंगे एक के बगल में छः जीरो लगा करके गुणा करेंगे। अब देखिए दो जीरो से दो जीरो तो कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो अब दो सौ नौ से दो सौ नौ कैंसिल आउट हो जाएगा, तो बचेगा मात्र एक के बगल में चार जीरो अर्थात दस हज़ार। यहाँ पर आंसर आ जाएगा एक के बगल में चार जीरो, दस हज़ार इसका आंसर होगा। इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। इस तरह फाइंड करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखिए सेम क्वेश्चन है। यहाँ पर पहले लिख लेते हैं सवाल को वन पॉइंट जीरो एट फिर डिवाइड बाय यहाँ पर दिया है zero point triple zero one zero eight. अब इसको देखिएगा दशमलव रिमूव करेंगे, ऊपर से दशमलव हटाएंगे तो दो अंक है तो नीचे एक के बगल में डबल जीरो आएगा। यहाँ से दशमलव नीचे से हटाएंगे तो इसके देखिए तीन तीन छः अंक है तो ऊपर एक के बगल में छः शून्य आ जाएंगे। इसके बाद अब कैंसिल आउट करना है, डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा और एक सौ आठ से एक सौ आठ कैंसिल आउट हो जाएगा, बचेगा दस हज़ार इसमें भी, तो इसका आंसर आ जाएगा एक के बगल में चार शून्य अर्थात दस हज़ार। इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है। देखिए पहले सवाल लिख लेते हैं जिस प्रकार दिया, जीरो पॉइंट ट्रिपल जीरो दो पाँच फिर डिवाइड बाय यहाँ पर लिखा हुआ है बारह दशमलव पाँच। यहाँ पर देखिए पहले दशमलव जब यहाँ से हटाएंगे तो ऊपर एक जीरो लगाएंगे एक के बगल में, अर्थात दस का गुणा होगा क्योंकि एक अंक है। यहाँ से दशमलव हटाएंगे कि तो नीचे आ जाएगा एक के बगल में पाँच जीरो, पाँच अंक है इसलिए पाँच जीरो लिखेंगे। अब एक जीरो से एक जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा। फिर यहाँ पर देखिए पच्चीस से कैंसिल आउट करेंगे, पच्चीस एक कम पच्चीस, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, यहाँ पर एक बटे पाँच आया और एक बटे पाँच की वैल्यू होती है, यहाँ पर लिख लेंगे पहले, एक बटे पाँच होता है जीरो पॉइंट टू, यहाँ पर वैल्यू जीरो पॉइंट टू आ जाएगी एक बटे पाँच की, और बटे में अभी दस हज़ार है तो लिखेंगे यहाँ पर बटे दस हज़ार, एक के बगल में चार शून्य। तो यहाँ पर देखिएगा जब चार जीरो हटाएंगे तो दशमलव चार अंक के बाद लगेगा, मतलब अभी एक अंक के बाद है, चार अंक के बाद लगाएंगे। तो यहाँ पर देखिएगा जीरो पॉइंट इसका आंसर आ जाएगा, आप देखिएगा zero point zero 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 two, zero point zero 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 और एक जीरो और आएगा, इसके बाद दो लिखेंगे, यहाँ पर चार जीरो आएंगे तो zero point zero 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 two, इस तरह इसका आंसर आएगा। इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, जीरो पॉइंट फोर जीरो टू होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, इसको दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं, एक बार पुनः देखिएगा। जैसे लिखा है zero point triple zero two five divide by twelve point five. यहाँ पर देखिए एक तरीका और होता है, दशमलव रिमूव करेंगे तो यहाँ दस का गुना होगा, एक अंक है इसलिए दशमलव यहाँ से रिमूव होगा तो देखिए पाँच अंक थे, तीन दो पाँच, तो यहाँ पर एक के बगल में पाँच शून्य आ जाएंगे। अब यहाँ से एक जीरो से एक जीरो कैंसिल आउट हो गया, पच्चीस एक कम पच्चीस, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, तो वैल्यू आ जाएगी यहाँ पर एक बटे, यहाँ पर लिख देंगे पाँच का गुणा जब दस हज़ार से करेंगे तो वैल्यू हो जाएगी पचास हज़ार, मतलब यहाँ पर लिखेंगे पचास हज़ार, पाँच लिख के चार शून्य। अब इसको देखिएगा, यहाँ ऊपर दो का गुणा करते हैं, यहाँ भी नीचे दो का गुणा करेंगे तो पचास हज़ार का जब दो से गुणा करेंगे तो एक लाख हो जाएगा, मतलब ये हो जाएगा दो बटे एक लाख, एक के बगल में पाँच शून्य आ जाएंगे। अब यहाँ से देखिए जीरो जब पाँच हटाएंगे पाँच जीरो तो दशमलव पाँच अंक के बाद लगेगा, मतलब यहाँ दो तो रहेगा ही और जीरो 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 चार जीरो लगाएंगे और दशमलव यहाँ आ जाएगा, zero point zero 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 दो आ जाएगा। इस तरह आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर एटीन है। क्वेश्चन नंबर एटीन में देखिएगा, दशमलव स्थान पहले प्लस वाले देख लेंगे, ये प्लस में है, ये भी प्लस में है, तो इनमें दशमलव स्थान में देखिए फर्स्ट में दशमलव स्थान में तीन तीन है, सेकंड में लिखा है दशमलव स्थान में तीन तीन तीन। पहले इनको देख लेंगे दशमलव स्थान में प्लस वाले में कितना आता है, तो यहाँ तीन आएगा, तीन तीन छः, यहाँ भी तीन तीन छः, दशमलव स्थान में छः छः तीन आ गया। माइनस वाले में देख लेते हैं दशमलव स्थान में कितना आता है, तो फर्स्ट में दशमलव स्थान में है जीरो पॉइंट सॉरी जीरो तीन, सेकंड में है दशमलव स्थान में तीन तीन, तो यहाँ भी लिख लेंगे जोड़ करके माइनस में रहेगा तीन तीन छः और यहाँ पर तीन, दशमलव स्थान में आ गया जीरो पॉइंट थ्री सिक्स। अब आपको इन दोनों में माइनस करेंगे, प्लस से माइनस, ये प्लस है ये माइनस है, तो माइनस करना है, तो दशमलव स्थान में देखिए प्लस वाले में है दशमलव स्थान में छः छः तीन और माइनस वाले में आ गया है दशमलव स्थान में तीन छः। अब आप यहाँ पर देखिए दशमलव स्थान में कितना प्राप्त होता है, तो तीन में जब यहाँ जीरो घटाएंगे तो तीन ही आएगा, छः में छः घटाएंगे तो यहाँ शून्य आएगा, छः में तीन घटाएंगे तो तीन आएगा, तो दशमलव स्थान में आएगा तीन जीरो तीन, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है। तो आपको केवल दशमलव स्थान को सॉल्व कर लेना है, इसका ऑप्शन नंबर बी होगा। इस तरह इसको सॉल्व किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है। यहाँ पर देखिए छः किलोग्राम और पाँच ग्राम बराबर कितना होगा, तो सबसे पहले तो यहाँ छः किलोग्राम है तो इसको छः ज्यों का त्यों लिखेंगे प्लस, अब पाँच ग्राम को किलोग्राम में बदलना है तो पाँच में भाग करेंगे एक हज़ार से, क्योंकि किलोग्राम को ग्राम को किलोग्राम बदलने के लिए एक हज़ार से डिवाइड किया जाता है, तो ये रहेगा छः प्लस, अब यहाँ पर देखिए तीन जीरो हटाएंगे तो दशमलव तीन अंक के बाद लगाएंगे, मतलब जीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो फाइव, दशमलव स्थान में तीन अंक रहेंगे। अब इन जब इसको दोनों को प्लस करेंगे तो इसका आंसर आएगा छः दशमलव जीरो जीरो फाइव, ये इसका आंसर होगा। और ये किलोग्राम में बदल गया, ये पूरा किलोग्राम में कन्वर्ट हो गया। इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। इस तरह फाइंड करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में देखिएगा पाँच दशमलव पाँच दो फिर माइनस यहाँ पर दो पॉइंट तीन, दो दशमलव तीन का स्क्वायर अर्थात तेईस का स्क्वायर पाँच सौ उनतीस होता है। लिखेंगे वैल्यू पाँच दशमलव पाँच दो ज्यों का त्यों माइनस, ये माइनस में ही आएगा। तेईस का स्क्वायर पाँच सौ उनतीस होता है, दशमलव दो अंक के बाद लगेगा अर्थात पाँच दशमलव दो नौ आ जाएगा। फिर प्लस यहाँ पर देखिएगा ये वैल्यू एक साथ पूरी लिखेंगे यहाँ क्योंकि गुणा भी है और भाग भी है, तो पहले जीरो पॉइंट आठ क्यूब है तो इसको लिखेंगे तीन बार, जीरो पॉइंट आठ इंटू जीरो पॉइंट आठ इंटू जीरो पॉइंट आठ। और यहाँ पर देखिएगा और गुणे फिर लिखा है जीरो पॉइंट वन टू, तो यहाँ लिखेंगे गुणे जीरो पॉइंट वन टू और डिवाइड बाय दिया हुआ है तो यहाँ पर लिखेंगे पूरे के भाग में कर लेंगे टोटल। यहाँ पर देखिए जीरो पॉइंट फोर चार बार लिखेंगे, zero point four into zero point four into zero point four into zero point four, इस तरह से चार बार गुणा कर लेंगे। फिर माइनस में दिया है तीन दशमलव एक चार, तो लिख लेंगे तीन दशमलव एक चार। अब इसको सॉल्व करना है, देखिएगा यहाँ पर पहले इस पार्ट को जब हल करेंगे, सॉल्व करेंगे तो पाँच में पाँच घटाएंगे तो ये तो जीरो आएगा, जीरो पॉइंट। अब यहाँ देखिए बारह में जब नौ घटाएंगे तो तीन होगा और यहाँ चार में दो घटाएंगे दो, जीरो पॉइंट टू थ्री आएगा, वो भी इसमें प्लस में आएगा। फिर इसके बाद प्लस अगले पार्ट को सॉल्व कर लेते हैं। पहले देखिए दशमलव स्थान में एक अंक है तो यहाँ भी एक अंक है, रिमूव होगा। यहाँ दशमलव स्थान में एक अंक है, एक ही एक अंक है, हट जाएगा। यहाँ दशमलव स्थान में एक अंक है, यहाँ भी दशमलव स्थान में एक अंक है तो रिमूव हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए दशमलव स्थान में दो अंक हैं तो यहाँ पर गुणा कर देंगे सौ का, दो अंक है इसलिए। और यहाँ दशमलव स्थान में एक अंक है तो यहाँ गुणा हो जाएगा दस का। ये याद रखिएगा ये वाला पार्ट अलग है। जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो जाएंगे। अब कैंसिल आउट करेंगे, देखिए चार एक कम चार, चार दूनी आठ, फिर यहाँ चार एक कम चार, चार दूनी आठ, इस तरह कैंसिल आउट होगा। चार एक कम चार, चार दूनी आठ, फिर यहाँ पर देखिए चार एक कम चार, चार तिहाई बारह। अब इसके बाद यहाँ पर नीचे दस रहेगा तो देखिए ऊपर गुणा करेंगे तो दो दूनी चार दूनी आठ त्रिक चौबीस, चौबीस भागे जब दस करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा दो दशमलव चार, दस से भाग करने पर चौबीस में। और माइनस दिया है तीन दशमलव एक चार, तो माइनस लिख लेंगे तीन दशमलव एक चार। अब इसमें देखिए इन दोनों को पहले प्लस कर लेंगे फिर माइनस करेंगे इस वैल्यू को, तो यहाँ पर आंसर आएगा, आप फाइंड करिएगा minus zero point five one, ये इसका आंसर आएगा। माइनस में ही आएगा क्योंकि ये बड़ी संख्या है तो माइनस में ही प्राप्त करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फ़र्स्ट है। यहाँ पर देखिए दशमलव स्थान में भी देखेंगे दशमलव स्थान में कितना आ रहा है। तो फ़र्स्ट वाले में देखिए दशमलव स्थान में लिखा है ज़ीरो नाइन एट, लिख लेंगे ज़ीरो नाइन एट। सेकंड वाले में दशमलव स्थान में लिखा है ज़ीरो पॉइंट नाइन एट, तो यहाँ लिखेंगे point nine eight nine eight. Third में लिखा है ज़ीरो पॉइंट एट, तो यहाँ लिखेंगे पॉइंट एट। बस तीन संख्याओं में ही देखेंगे क्योंकि यहाँ पर दशमलव स्थान में ज़ीरो ज़ीरो है अंठानवे के बाद। यहाँ पर देखिए आठ आएगा इकाई में, नौ आठ सत्रह की सात आएगा, हासिल एक, नौ आठ सत्रह सत्रह एक अठारह, मतलब पॉइंट के बाद आठ सात आठ आएगा। तो ये देखिए किसी संख्या में दिखे, यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी में है मात्र, पॉइंट के बाद आठ सात आठ, यही इसका आंसर होगा। केवल आपको उत्तर फाइंड करना है फास्ट, ये तरीका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेकेंड है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेकेंड देखिए यहाँ पर चार प्लस तीन गुणे चार प्लस तीन गुणे चार स्क्वायर प्लस तीन गुणे चार क्यूब प्लस तीन गुणे चार की घात चार प्लस तीन गुणे चार की घात पाँच। देखिए यहाँ पर केवल चार अलग है और बाकी इसके बाद रिपीट है, तीन गुणे चार, तीन गुणे चार, सब में तीन गुणे चार। तो पहले आप चार को ज्यों का त्यों लिख लेंगे, फिर प्लस तीन गुणे चार कॉमन ले लीजिए क्योंकि सब में है, तो यहाँ तीन गुणे चार कॉमन हो जाएगा। अब देखिए ब्रैकेट में क्या बचता है, तो फर्स्ट यहाँ इसकी जगह तो एक बचेगा, तो एक प्लस, अब यहाँ से तीन और एक चार कॉमन होगा तो केवल चार की घात एक बचेगा, प्लस यहाँ से तीन और चार एक कॉमन लेंगे तो चार की घात केवल दो बचेगा, फिर अगले में बचेगा चार की घात तीन बचेगा, चार क्यूब बचेगा, फिर अगले में देखिए चार की घात चार बचेगा। ये इस तरह से यहाँ पर वैल्यू बचेगी अंदर, तो ये तो तीन इंटू चार ही रहेगा यहाँ पर, चार प्लस तीन इंटू चार। अब यहाँ पर देखिए ब्रैकेट में गुणोत्तर श्रेणी हो जाएगी, ये एक है, फिर चार की घात चार करेंगे, एक करेंगे तो चार ही आएगा, चार स्क्वायर सोलह हो जाएगा, चार क्यूब चौंसठ हो जाएगा और चार की घात चार दो सौ छप्पन हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए यहाँ तो एक ही रहेगा, तो एक चौको चार चौक सोलह चौको चौंसठ चौको दो सौ छप्पन, मतलब ये प्राप्त हो रहा है। ये गुणोत्तर श्रेणी है और गुणोत्तर श्रेणी को प्लस करना है तो इसका फार्मूला होता है, यहाँ पर फार्मूला में वैल्यू पुट करेंगे, यहाँ पर ए इंटू फार्मूला लिख लेंगे आर की पावर एन माइनस वन और डिवाइड बाई होता है आर माइनस वन. इस सूत्र में वैल्यू आपको पुट करना है, जहाँ ए हो जाएगा प्रथम पद, वैल्यू देख लेंगे, और आर होता है द्वितीय पद बटे प्रथम पद निकालने का तरीका, तो आर बटे यहाँ पर चार बटे एक करेंगे तो आर की वैल्यू चार आ जाएगी। और एन होता है टोटल कितने पद हैं यहाँ, तो देखिए यहाँ पर पद है टोटल एक दो तीन चार पाँच, पाँच पद हैं, एक दो तीन चार पाँच, तो एन की वैल्यू हो जाएगी पाँच। बस इन्हीं वैल्यू को आपको इस सूत्र में पुट कर देना है। तो यहाँ पर देखिएगा ये आप वैल्यू पुट करेंगे इस फार्मूले में, तो ये तो चार रहेगा, चार प्लस तीन गुणे चार, और ब्रैकेट में देखिए वैल्यू क्या प्राप्त हो जाती है, तो ए की वैल्यू यहाँ रखेंगे एक, तो एक इंटू अब आर की पावर देखिए एन है तो आर तो चार है और एन की वैल्यू दिया है पाँच, तो चार की घात पाँच ब्रैकेट में लिखेंगे इंटू में चार की घात पाँच माइनस एक बटे आर माइनस एक है मतलब चार माइनस एक। ये अच्छा सवाल है, इसको अच्छे से समझेंगे। तो यहाँ पर देखिएगा चार की घात पाँच तो रहेगा, नीचे देखिए चार में जब एक घटाएंगे तो तीन बचेगा, नीचे वैल्यू तीन बचेगी, यहाँ पर इंटू में तीन है तो तीन तीन कैंसिल आउट हो जाएगा, इसको याद रखिए। और फिर नेक्स्ट देखिए इसको आगे जब सॉल्व करेंगे तो ये चार रहेगा, तो यहाँ पर लिख लेते हैं, देखिएगा ये चार तो रहेगा ही, चार प्लस, और अंदर देखिए चार का गुणा जब चार की घात पाँच से करेंगे, अंदर गुणा कर देंगे तो चार की घात हो जाएगा छः, यहाँ पर चार की घात छः लगाएंगे, सॉरी यहाँ चार की घात छः हो जाएगा, और चार का गुणा जब एक से करेंगे तो यहाँ पर माइनस चार आ जाएगा, माइनस चार, बस इतना इसका सोल्यूशन है। तो अब यहाँ पर देखिएगा प्लस चार माइनस चार कैंसिल आउट, तो आंसर आ जाए इसका आएगा आंसर चार की घात छः, चार की घात छः आंसर आएगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है। ये बहुत ही अच्छा सवाल है एग्जाम के लिए, आपको इसी तरह सॉल्व करना पड़ेगा इस सवाल को। ये गुणोत्तर श्रेणी अंदर बन गई है, गुणोत्तर श्रेणी को आपको इसी फार्मूले से सॉल्व करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड है, रिक्त स्थान भरने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त विकल्प का चयन करें। अब यहाँ पर देखिए इसको सॉल्व करने का तरीका, सबसे पहले तो आपको ये माइनस वाले सभी टर्म है, तो आपको ये माइनस वाले में पहले दशमलव स्थान में देखना कि कितना आ रहा है, और फिर इसके बाद इसमें माइनस करेंगे। तो देखिए पहले माइनस वाले में दशमलव स्थान में फर्स्ट में देखिएगा यहाँ पर पाँच है, फर्स्ट में देखिए दशमलव स्थान में पाँच है तो पाँच लिख लेंगे दशमलव स्थान में, सॉरी यहाँ पर दशमलव स्थान में पाँच, सेकंड में दशमलव स्थान में नौ पाँच है तो यहाँ लिखेंगे नौ पाँच नाइन फाइव। फिर से देखेंगे फर्स्ट वाले में दशमलव स्थान में पाँच है तो यहाँ पर दशमलव स्थान में पाँच, सेकंड में दशमलव स्थान में नौ पाँच है तो यहाँ लिखेंगे नौ पाँच, और थर्ड में देखिए दशमलव स्थान में दिया है तीन नौ पाँच तो यहाँ लिखेंगे तीन नौ पाँच। पहले माइनस वाले देखते हैं कि माइनस में कितना आएगा, तो यहाँ पर पाँच आएगा दशमलव स्थान में, नौ पाँच चौदह की चार हासिल एक, नौ पाँच चौदह, चौदह तीन सत्रह एक अठारह, दशमलव स्थान में आएगा आठ चार पाँच। अब यहाँ पर देखिए संख्या जो दी है तीन सौ पंचानवे, तो यहाँ पर दशमलव स्थान में जीरो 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 होगा क्योंकि तीन सौ पंचानवे दशमलव जीरो जीरो जीरो, तो यहाँ पर देखिए दशमलव स्थान में तो जीरो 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 है, लेकिन माइनस वाला दिया है दशमलव स्थान में आठ चार पाँच। अब यहाँ पर ये तो तीन सौ पंचानवे था, तो एक हासिल जब इसको देगा तो ये दस बन जाएगा, दस में जब पाँच घटाएंगे तो यहाँ पाँच आएगा दशमलव स्थान में, यहाँ नौ में चार घटाएंगे तो पाँच ही आएगा, यहाँ पर नौ में आठ घटाएंगे तो एक आएगा, मतलब दशमलव स्थान में प्राप्त होगा एक पाँच पाँच। और देखिए किसी ऑप्शन में आपको यहाँ दिखाई देगा तो इसका ऑप्शन नंबर सी है, दशमलव स्थान में एक पाँच पाँच, तो तीन सौ इक्यावन पॉइंट एक पाँच पाँच इसका उत्तर होगा। पहले आपको माइनस वाले देख लेना है दशमलव स्थान में कितना आया, तो ये देखिए आठ चार पाँच आया। अभी प्लस वाली संख्या जो बड़ी है तो इसमें दशमलव स्थान में कुछ नहीं था तो जीरो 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 लिख लेंगे, फिर से माइनस करेंगे, प्लस और माइनस दोनों को आपस में घटाएंगे तो दशमलव स्थान में फाइनल एक पाँच पाँच आएगा, तो यही इसका उत्तर होगा। ये शॉर्टकट तरीका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है। देखिए यहाँ भी दशमलव स्थान में ही लिख लेते हैं कितने कितने अंक हैं, तो दशमलव स्थान में दो नौ पाँच है तो लिख लेंगे पहले दो नौ पाँच फर्स्ट वाला। सेकंड देखिए दशमलव स्थान में नौ पाँच है तो यहाँ लिखेंगे नौ पाँच। थर्ड नंबर देखिए दशमलव स्थान में पाँच है, यहाँ लिखेंगे दशमलव स्थान में पाँच। और फोर्थ नंबर में संख्या लिखी है तो यहाँ कुछ लिखना नहीं है। अब देखिए फर्स्ट में यहाँ पाँच आएगा, सबको प्लस कर रहे हैं, नौ पाँच चौदह की चार, फिर हासिल एक, नौ दो ग्यारह, ग्यारह पाँच सोलह एक सत्रह, दशमलव स्थान में आ जाएगी वैल्यू सेवन फोर फाइव। तो यहाँ पर देखिए सेवन फोर फाइव केवल एक ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर डी, दशमलव स्थान में सेवन फोर फाइव आएगा, तो इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। एक सवाल और इसमें देख लेते हैं, मात्र पच्चीस सवाल ही अभी करेंगे। इसमें आपको दो सौ से ज़्यादा क्वेश्चन देखने को मिलने वाले हैं, दो सौ प्लस क्वेश्चन आपको simplification के मैं करवा दूंगा। और ssc gd में यहीं से सभी क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। यदि इस चैप्टर से आते हैं तो सभी क्वेश्चन आपसे बनेंगे और इसके अतिरिक्त आपको कहीं से कुछ लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो लास्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर twenty five. Question number twenty five है, सरल करें। यहाँ पर देखिए वैल्यू लिखी है पहले नौ बटे तेरह, लिख लेंगे ज्यों का त्यों, और यहाँ पर देखिए डिवाइड है तो इसको जब मल्टीप्लाई लिखेंगे तो इसका आंसर पलट देंगे, मतलब छब्बीस ऊपर चला जाएगा, अठारह आ जाएगा नीचे, छब्बीस बटे अठारह हो जाएगा यहाँ पर। फिर इन टू, पुनः इन टू लगाएंगे, यहाँ पर देखिए भाग है तो इसका भी आंसर पलट देंगे, मतलब बावन ऊपर चला जाएगा और नब्बे आ जाएगा नीचे। अब कैंसिल आउट करना है, देखिए यहाँ पर कैंसिल आउट करेंगे तो अठारह, देखिए नौ एक कम नौ, नौ दूनी अठारह, तेरह एक कम तेरह, तेरह दूनी छब्बीस। अब ये दो से दो कैंसिल आउट हो जाएगा। फिर यहाँ दो से कैंसिल आउट करेंगे तो यहाँ पर छब्बीस दूनी बावन होता है और दो से इसको कैंसिल आउट करेंगे तो पैंतालीस दूनी नब्बे, तो इसका आंसर आ जाएगा छब्बीस बटे पैंतालीस, ये इसका आंसर होगा। तो देखिए ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है छब्बीस बटे पैंतालीस, इस तरह फाइंड करना है। तो आप लोगों को देखिए बहुत ही इजी मेथड सभी सवालों को देखने को मिलेंगे। मैं आप लोगों को दो सौ प्लस क्वेश्चन बताऊंगा और फाइव परसेंट क्वेश्चन आपको बेसिक से सॉल्व करना है, बाकी नाइन्टी फाइव परसेंट क्वेश्चन आपको इसी तरह सॉल्व करना होगा शॉर्टकट तरीके से। और इसके सभी वीडियो आपको चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, एक प्लेलिस्ट बना हुआ है तो आप प्लेलिस्ट विजिट करिएगा तो आपको ऑल चैप्टर इसी तरह सभी टॉपिक टाइप वाइज मिल जाएंगे। और साथ ही साथ Telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो आप Telegram channel ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर आपको इसका पीडीएफ फाइल उपलब्ध करवा दिया जाएगा टॉपिक वाइज। तो पीडीएफ आपको Telegram channel पर मिलेगी, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो आप वहां से Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए।